तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? होप सब बढ़िया चल रहा होगा और आप लोग अपने एग्जाम्स की तैयारी कर ही रहे हो। वेरी सून आपके इस मंथ पेपर है या नेक्स्ट मंथ है, तो भाई बस जो जो क्वेश्चंस बता रहा हूँ वो बस अच्छे से करके चले जाओ, इस चैप्टर के तुम्हारा सॉर्ट है। तो गाइस मैंने बाकी चैप्टर्स के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बना दिए, तुम फटाफट वो वाले वीडियोस भी देख लो, पूरी प्लेलिस्ट देख लो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, उनको भी पास कराना है भाई, तो प्लीज़ इन इन वीडियोज़ को शेयर करो। चलो भाई स्टार्ट करते हैं Is Matter Around Us Pure के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को मार्क करना। Let's start with the first question. तो स्क्रॉल डाउन करो, नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ। सबसे पहले तुम्हें दिख रहा है ये वाला question, difference between homogeneous and heterogeneous mixture. भाई साहब ये अच्छे से कर लो, स्कूल में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। इसके बाद कुछ स्कूल्स एलॉय का भी पूछ लेते हैं कि एलॉय के बारे में बता दो, तो ये वाला बॉक्स अच्छे से रीड कर लेना एलॉयज़ के बारे में। और इधर एग्जाम्पल दिया गया है ब्रास का, तो वो अच्छे से पढ़ के जाना, ब्रास किस किस से बना है, thirty percent zinc and seventy percent copper. One mark का क्वेश्चन गाइस यहाँ से फ्रेम हो सकता है। इसके इसके बाद गाइस अगर मैं नीचे हूँ तो यहाँ पे देखो आपको एक फॉर्मुलेस दिए गए हैं, इस इस फॉर्मुलेस पे न्यूमेरिकल्स अच्छे से कर लेना। ये तीन फॉर्मुलेज हैं यहाँ पे, तीनों फॉर्मुलेस में से जो मेन एक ही फॉर्मूला है जिस पे क्वेश्चंस आते हैं वो फर्स्ट वाला, तो वो अच्छे से कर लेना। और ये है उसका एग्जाम्पल, आप देखो एक ये क्वेश्चन दिया गया है कि सोल्यूशन कंटेन्स इतना grams of common salt in water and all, तो ऐसे वाले न्यूमेरिकल्स कर लेना क्योंकि न्यूमेरिकल्स स्कूल्स वालों के फेवरेट होते हैं, तो आप ये वाला क्वेश्चन कर लेना, बहुत ही बच्चों वाला है। सिंपल फोर्टी और थ्री ट्वेंटी को ऐड कर दो तो थ्री सिक्सटी आ गया, तो नीचे आ जाएगा थ्री सिक्सटी सोल्यूशन और ऊपर आएगा सल्यूट का, सल्यूट है आपका फोर्टी, बस मल्टीप्लाई हंड्रेड, खत्म। इसके बाद गाइस अगर मैं नीचे आऊँ तो आपके पास ये सस्पेंशन है, सस्पेंशन की प्रॉपर्टीज़ हैं और टिंडल इफेक्ट यहाँ पे दिया गया है, बट अपन को ये नहीं करना है, आपको सीधे यहाँ पे आना है। इसके बाद गाइस आपको नीचे आना और यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर टू दिख रहा है, how are sol solution suspension different from each other, तो ये वाला क्वेश्चन कर लेना। दूसरा भी ऑब्वियसली न्यूमेरिकल है तो वो आप कर ही लोगे। उसके बाद गाइस ये वाली जो टेबल है ना, इससे तुम्हें पक्का ही क्वेश्चन आना है। ये हर स्कूल का फेवरेट प्रॉब्लम है, वो आपको दे देते हैं कि भाई लिक्विड और गैस अगर डिस्पर्सिंग मीडियम है तो एग्जाम्पल बताओ, फॉग क्लाउड्स के हैं, शेविंग क्रीम किसका एग्जाम्पल है, शेविंग क्रीम्स फोम है कि इमल्शन है कि एरोसोल है या ये, तो ये टाइप्स ऑफ कोलॉइड्स है गाइस, तो आपको ये याद ही करना है, इसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। लेकिन अगर तुम्हें लग रहा कि वन मार्कर के लिए तुम मेहनत नहीं करना चाहते तो तुम स्किप कर सकते हो, बट पक्का ही है वन मार्कर यहीं से बन रहा है इस चैप्टर का, ठीक है, इस टेबल से। इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो ये वाले क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं जो आप स्किप कर सकते हो। आगे बढ़ो, बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करो, आगे बढ़ जाओ, ये सब भी नहीं करना है तुम्हें। भाई साहब ये क्वेश्चन आ गया, भाई साहब ये जो क्वेश्चन है तुम्हारा मिक्सचर एंड कंपाउंड्स का डिफरेंस, ये बहुत अच्छे से पढ़ लेना। चार डिफरेंस दिए गए, चारों डिफरेंस अच्छे से याद कर लेना, पेपर में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूँ, नीचे आ जाऊँ, नीचे आ जाओ, इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपने खत्म होने वाले हैं बहुत जल्दी, तो बस आपको यही यही करना है। इसके बाद गाइस यहाँ पे देखो एक डेफिनेशन से explain with the following examples, तो ये क्वेश्चन आता है फोर मार्कर्स में या टू मार्कर्स में, डिपेंडिंग ऑन उन्होंने कितने आपको क्वेश्चंस देने हो। इसके बाद गाइस तुम नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, और फिर उसके बाद यहाँ पे एक टिंडल इफेक्ट क्या होता है वो पढ़ लेना, वन मार्कर है, बहुत सिंपल है वो। इसके बाद गाइस नीचे कुछ भी नहीं है तो आप ये सब स्किप कर सकते हो। तो होप सो आपको ये चैप्टर आ गया होगा समझ में। मैंने आपको इतना बड़ा चैप्टर बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में कर दिया, बस वो वो पढ़ के चले जाओ, तुम श्योर शॉर्ट पास हो जाओगे, इतना श्योर अगर तुमने साल भर नहीं पढ़ा है तो। बट प्लीज़ अपने फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलना, इस वीडियो को लाइक करो और शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care guys, bye bye.